हेलो गाइस, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं Learn Investment. तो आज की इस वीडियो में हम ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बैंक से रिलेटेड एक स्टॉक है और बहुत ही अच्छे लेवल से हमें यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे सेल्स की तो सेल्स बहुत अच्छी नज़र आती है और हम बात करेंगे अगर ट्रेडिंग के चार्ट्स की तो वो भी बहुत अच्छे नज़र आते हैं। तो फटाफट चलते हैं हम स्टॉक पे और ये है screener की ऑफिशियल वेबसाइट और हम बात करने वाले हैं IDFC FIRST BANK के बारे में। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं IDFC FIRST BANK के बारे में। तो IDFC FIRST BANK basically हर बैंक की तरह एक एक अपकमिंग एक मर्जिंग बैंक है, ठीक है। बहुत ही अच्छे से यहाँ पे ये काम कर रहा है और आपको अक्सर ही बहुत सारे सेल्स में अगर आप कहीं पे अगर ज़्यादा कोई प्रोडक्ट खरीदने तो आपको बहुत सारे फाइनेंस के में आपको आईडीएफसी के बहुत अच्छे अच्छे ऑफर्स देखने को मिलते होंगे। तो यहाँ पे मुझे ऐसा नज़र आता है कि आईडीएफसी बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे स्टैंड कर पा रहा है और बहुत ही अच्छे प्रॉफिट यहाँ पे जनरेट भी कर पा रहा है, ठीक है। अगर हम अगर आप डेली लाइफ में भी अगर आप देखेंगे तो आपको भी आईडीएफसी बैंक भी बहुत ही बड़े बड़े बैंक के साथ खड़ा हुआ देख, देखने को मिलता होगा। तो हम फटाफट बात करते हैं स्टॉक के प्राइस के बारे में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे 33 की इसकी बुक की वैल्यू है और 56 में यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो जहाँ पे ज़्यादा हाई लेवल पर ट्रेड नहीं कर रहा है एज कम्पेयर अगर मार्केट कैप की बात करेंगे तो मार्केट कैप यहाँ पे कंपनी का ऑलमोस्ट चौंतीस हज़ार करोड़ यानी कि पैंतीस हज़ार करोड़ का पूरा पूरा नज़र आता है, यानी कि बहुत ही अच्छी लेवल की यहाँ कंपनी हमें नज़र आती है। और अगर हम बात करेंगे स्टॉक की पी की तो स्टॉक का पी भी बहुत ही अच्छे लेवल पे यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि ट्वेंटी का यहाँ पे नज़र आता है। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे डिविडेंड यील्ड की तो कंपनी कोई भी अभी तक डिविडेंड नहीं देती है। कंपनी को लिस्ट हुए अगर बात करें कितना टाइम हुआ है तो फटाफट अभी हम चलेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कंपनी को कितना टाइम हुआ लिस्ट हुए। तो अभी तक फिलहाल कोई कंपनी डिविडेंड नहीं दे रही है। अब हम बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की। तो कंपनी अगर हम बात करें दो हज़ार सत्रह के हमारे पास यहाँ पे हमारे पास सारे चार्ट्स देखने को सॉरी हमारे पास दो हज़ार सत्रह के सारे यहाँ पे सेल्स देखने को मिल जाती है। अगर हम रिवेन्यू की बात करें तो दो हज़ार सत्रह में यहाँ पे कंपनी आठ हज़ार पाँच सौ करोड़ का प्रॉफिट बनाती थी। कंटिन्यूसली मार्केट चाहे कोविड हुआ हो चाहे नॉन कोविड सिचुएशन हो, कंपनी ने हमेशा यहाँ पे ग्रोथ दिखाई है। तो ये बहुत अच्छी पोटेंशियल कंपनी में नज़र आता है कि कंपनी कैसे सुनहरी रही हो, कंपनी ने अच्छा जहाँ पे बड़ी बड़ी कंपनियाँ बड़े बड़े ब्रांड्स नीचे गिर गए हो, बंद हो चुके हो, उसी तरफ यहाँ पे आईडीएफसी बैंक ने बहुत ही अच्छा यहाँ पर रिवेन्यू जनरेट करके दिखाया है। बात करें बुक्स में तो बुक्स में इस साल की अगर हम बात करें बारह महीने की तो यहाँ पे जो प्रॉफिट नज़र आता है नेट प्रॉफिट वो ऑलमोस्ट सत्रह सौ करोड़ का नज़र आता है, जो कि बहुत ही अच्छा फिगर मेरे को देखने को मिलता है। यहाँ अगर हम बात करें सेल्स की तो सेल्स भी यहाँ पे बीस हज़ार करोड़ की पूरी पूरी सेल्स यहाँ पे नजर आती है, जो बहुत ही अच्छा रिवेन्यू यहाँ पे नजर आता है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के बारे में थोड़ा सा बैलेंस शीट जो कि रिजर्व कितना है। तो कंपनी के पैसे की बात करें, कंपनी के पास चौदह हज़ार करोड़ का रिजर्व है और यहीं पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे कंपनी के पास one lakh fifty eight thousand crore का यहाँ पे बोरोइंग है, यानी कंपनी के पास कर्जा है इतने का। कर्जा की अगर बात करें तो कर्जा कम कंटिन्यूसली कंपनी के पास कर्जा बढ़ा है। अब ये कंपनी ऐसा कर्जा बढ़ कैसे रहा है? देखिए होता क्या है कि जो नई ब्रांड्स होते हैं ये बेसिकली नए नए ऑफर्स देते हैं। आप नए प्रोडक्ट खरीदने जाएंगे तो आपको बोलेगा दस परसेंट ज़्यादा डिस्काउंट देंगे, दो परसेंट ज़्यादा डिस्काउंट देंगे। तो ऐसी कंपनी अलग अलग डिस्काउंट देने के कारण क्या करती है, वो और बैंक से, बड़े बैंक से थोड़ा सा पैसा उधार लेती है और लोगों को लुभाने की कोशिश करती है कि वो उसके प्रोडक्ट खरीदें या उसके में थोड़ा सा पैसा वहाँ से बोरोइंग करें और अपने I D F C card जैसे जैसे आपका H D F C credit card होगा, एस बी आई हो गया, ठीक है, ऐसे बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स होते हैं। कंपनी भी ऐसे कार्ड्स प्रोवाइड करके लोगों को फंसाने की कोशिश करती है। तो उसी तक चक्कर में कंपनी अपने को स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रही है। इसी वजह से कंपनी के पास यहाँ पे हमें कर्जा देखने को मिलता है। बट कंपनी ने कंटिन्यूसली यहाँ पे रिजर्व भी बनाया है, तो यहाँ पे कंपनी को थोड़ा सा कर्जा देखने को मिलता मिलता है। बट अगर बैंक सेक्टर में बात करें तो बैंक सेक्टर में ये बहुत ही आम बात है, कंपनी के पास बोरिंग हमेशा ज़्यादा रहेगी। आप कोई भी बैंक उठा के देखेंगे तो कंपनी के पास बोरिंग हमेशा ज़्यादा यहाँ पे नज़र आती है। अब हम बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की। अगर हम बात करें सितंबर क्वार्टर की, तो सितंबर 2022 के क्वार्टर में कंपनी के पास चौंतीस परसेंट सॉरी छत्तीस पॉइंट फोर सेवन परसेंट की यहाँ पे प्रोमोटर्स के पास होल्डिंग है। अगर हम एफ I की बात करें तो बीस परसेंट की यहाँ पे होल्डिंग देखने को मिलती है। अगर हम बात करें पिछले क्वार्टर में, जून के क्वार्टर में, तो कंपनी में ऑलमोस्ट ग्यारह परसेंट की होल्डिंग्स थी। इस बार ऑलमोस्ट नाइन प्लस यानी कि नाइन परसेंट ज़्यादा यहाँ पे होल्डिंग्स हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पे एफ I यानी फॉरेन इन्वेस्टर्स ने बहुत अच्छा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग हैंड दिखाया है कंपनी को एक अच्छा से और अच्छे नेक्स्ट लेवल पे यानी कि बड़े कॉम्पिटिशन में उतारने के लिए हमें यहाँ से नज़र आता है। तो अगर एफ I इतना अच्छा पैसा लगा रहा है कंटिन्यू, तो हमें भी एक पोजीशन यहाँ पे बनाने की देखना चाहिए। तो ये लॉन्ग टर्म एक स्टॉक मेरे को देखने को मिलता है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे डी I holding से, डी I holding दस परसेंट की नज़र आती है, नाइन पॉइंट एट परसेंट की। एफ पब्लिक इन्वेस्टर्स की बात करें या पब्लिक जो हमारे जैसे आप लोगों के, मैं लोगों के, तो उसमें किस किस का नाम आता है, जैसे कि उसमें सॉरी उसमें आता है थर्टी परसेंट की होल्डिंग। खोल खोल चुके हैं I D F C first bank का चार्ट। तो फटाफट हमने यहाँ पे एक लो सेट कर रखा है, ठीक है, नाइन्टी रुपीज़ के आसपास का एक लो सेट है जो कि दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बीस के सॉरी कोविड में बना था। यहाँ पे डबल बॉटम बना और उसके साथ कंपनी ने एक रिबाउंड मारा और अपसाइड बहुत अच्छा यहाँ पे हमें गेन देखने को मिलता भी है। अब हम बात कर लेते हैं अपने लेवल्स की। तो अगर मैं यहाँ पे यहाँ पे एक लो ये मार्केट का एक लेवल सेट करते हैं, ठीक है, यहाँ पे हमें कुछ पैटर्न देखने को मिलते हैं। तो फटाफट एक आपको एक और एक अच्छे से चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी और अच्छे से आपकी ग्रोथ भी होगी, साथ साथ आपको सीखने को मिलेगा। तो यहाँ पे अगर मैं ब्रश लूँ, ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे ये मार्केट ने कब बनाया, ठीक है, कब बनाने के बाद यहाँ पे मार्केट ने एक हैंडल भी बनाया, पर मार्केट ने इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दी। इसका मतलब क्या निकल के आता है, ये ग्रीन कैंडल अगर इसके ऊपर क्लोजिंग होती तो यहाँ पे हमें एक अपसाइड ट्रेंड देखने को मिलता, बट लेकिन यहाँ पे मार्केट क्लोजिंग नहीं दी तो मार्केट में यहाँ पे हो गया फेलियर। फेलियर होने के बाद क्या हुआ, मार्केट में ये जो स्टॉक है ये डाउन साइड में नीचे जाने लग गया, ठीक है। यहाँ पे कंटिन्यूसली मार्केट डाउन साइड नीचे जाता गया जाता गया, यहाँ पे मार्केट ने एक बॉटम बनाया। बॉटम बनाने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे एक अच्छी सी एक कैंडल हमें देखने को मिलती है, ठीक है। इसके बाद कंटिन्यूसली यहाँ पे मार्केट ने एक अपसाइड ट्रेंड बनाया। तो यहाँ पे आपको सीखने को मिलता है कि कब विथ हैंडल पैटर्न भी आपको सोच समझ के देखना चाहिए कि यहाँ पे अभी फ़िलहाल कोई भी ब्रेकआउट नहीं हुआ था, इसलिए यहाँ पे एक ब्रेकडाउन हुआ और मार्केट कंटिन्यूसली नीचे ज़्यादा दिखाई दी गया। इसी बीच में हमें यहाँ पे एक पैटर्न अभी करंट प्राइस में देखने को मिलता भी है और जो कि एक अच्छा ब्रेकआउट हो भी चुका है। ये बनता है एक शोल्डर और ये बनता है एक बॉर्डर सा हेड और ये बनता है एक छोटा सा शोल्डर। तो इसको बोलते हैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न, ठीक है। तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न के ऊपर देखिए वन वीक के कैंडल क्लोजिंग दे भी चुकी है और एक कैंडल यहाँ पे उसके ऊपर भी है और यहाँ पे अगले वीक की भी बनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अच्छा व्यू देखने को मिलता है। अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे टारगेट्स क्या होंगे। अगर मैं यहाँ पे बॉटम बनाऊँ और बॉटम से लेकर हम टॉप तक लेके जाएँ, ये है इसका टॉप जो कि हेड एंड शोल्डर का है। अगर मैं उठाऊँ इसको, अगर हम इसको पिक करते हैं और इसके ऊपर यहाँ पे प्लेस करते हैं तो यहाँ पे हमें मिलता है 45% का गेन। अगर हम इस लेवल पे इसको बाय करते हैं, जो कि है बाइंग लेवल हमारे पास, एक सेकंड में इसको बना लेता हूँ हमारे टारगेट के लिए, ये आता है हमारा फोर्टी सेवन सिक्स का टारगेट, सेवेंटी सिक्स का टारगेट। 52 पे अगर आप बाय करते तो आपको 76 का यहाँ पे टारगेट मिलता जो कि 45% का गेन होता। बट लेकिन अभी हमारा करंट प्राइस जो है वो ट्रेड कर रहा है फिफ्टी सिक्स रुपीज़ पे। अगर मैं फिफ्टी सिक्स रुपीज़ पे जाऊँ और इस फिफ्टी सिक्स रुपीज़ से अगर हम मार्केट का, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और यहाँ पे हमने लगा लिया, सेट कर लिया इसको प्राइस रेंज को, तो यहाँ पे जो प्राइस रेंज निकल के आता है वो 35% का इंस्टेंट गेन देखने को मिलता है। वो इंस्टेंट गेन इस वजह से देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये है जो हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट भी हुआ है और सस्टेन भी कर चुका है मार्केट। मार्केट जो है 56 पे ट्रेड भी कर रहा है और हमें यहाँ पे फाइनेंशियल भी स्ट्रॉन्ग दिखता है स्टॉक, और साथ साथ हमें यहाँ पे टारगेट दिखता है सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का, जिसमें 35% का हमें इंस्टेंट गेन देखने को मिलता है। तो अगर आप इस लेवल पे इसमें थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पे आपको ये टारगेट देखने को मिल सकते हैं। यह है एक वीडियो पे, इस वीडियो पे मैंने एक बस एनालिसिस दी है, आपको बाय करना है सेल किया है या आपकी चॉइस होगी, ठीक है। मैं यहाँ एडवाइस नहीं दे रहा हूँ, मैं यहाँ पे बस आपको एनालिसिस करके दिखा रहा हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you all, bye.